प्रणाम। आज के एपिसोड में हम जानने वाले हैं कि मारूती यंत्र, जो कि ये यंत्रों की सीरीज़ हम कर रहे हैं, तो मारूती यंत्र भी काफ़ी प्रभावित ऐसा यंत्र माना गया है। काफ़ी लोग यानी जो पुरुष वर्ग है, पूरी जीवन काल में सिर्फ मारुति जी यानी हमारे हनुमान जी की साधना करते हैं। रोज़ सुबह उठ के नित्य पाठ या तो फिर रोज़ मंदिर में जाके हमारे हनुमान जी के सामने अच्छे से दिया जलाते हैं, उन्हें नारियल अर्पण करते हैं, उन्हें तेल चढ़ाते हैं। तो ऐसे काफ़ी मनोभाव से वे भक्त अच्छे से मारुति जी की साधना करते आए हैं। तो ऐसे लोगों के लिए भी जो हनुमान जी के परम भक्त हैं, साधक हैं, और जो लोग हमेशा डरते रहते हैं, जिन्हें कॉन्फिडेंस नहीं है, जिनके जीवन में नैराश्य है, कुछ लोग डिप्रेशन में हैं, या फिर कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि मेहनत तो काफ़ी करते हैं लेकिन जिस मुकाम पे उन्होंने पहुंचना चाहिए वो समय पे वो पहुंचते नहीं हैं, जिसके परिणाम स्वरूप वे ऐसा सोचने लगते हैं कि शायद मेरे नसीब में ये था ही नहीं, और फिर वो काम करना छोड़ देते हैं, जो भी व्यापार करते हैं वो करना छोड़ देते हैं। तो ऐसी सारी जो तकलीफ़ें हैं, उस सारी तकलीफ़ों के लिए अगर आप मारुति यंत्र की साधना करते हैं तो उससे होता ये है कि आप में एक कॉन्फिडेंस आएगा। अगर किसी संगठन के अध्यक्ष हैं या तो फिर कुछ अच्छे राजकीय नेता हैं या फिर राजकीय दौर में अगर आप कुछ अच्छे स्थान पे हैं, तो ऐसे में नेतृत्व करने के लिए अगर आप ये मारुति यंत्र की साधना करते हैं तो आपको काफ़ी इसका फ़ायदा होता है। यानी आपका घर हो, व्यापार हो या फिर आपका कार्य का क्षेत्र हो, इसमें अगर आप नेतृत्व करना चाहते हैं और आपकी खुद की रक्षा करना चाहते हैं तो मारुति यंत्र की साधना आप ज़रूर कीजिएगा। आप सभी को पता है कि कोई भी यंत्र है तो उसे हम धातु पे बनाते हैं या तो फिर भोजपत्र पे बनाते हैं या तो फिर कुछ लोग उसे सोने या चांदी पे भी बना के लेते हैं। तो मारुति यंत्र अगर आप देखेंगे तो उसकी आकृति अगर आपने देखी तो वो कुछ त्रिकोण में बना हुआ है, जिसके ऊपर काफ़ी मारुति जी के नाम लिखे हुए होते हैं या फिर ओम लिखा होता है या फिर हम लिखा होता है। ऐसे काफ़ी बीजाक्षर मंत्र उस पर आपको देखने को मिलेंगे। मंत्र के साथ कुछ अक्षर या तो फिर उसके साथ कुछ आकृतियाँ या तो फिर अंक भी आपको देखने को मिलेंगे। यानी अगर आप धातु पे यानी पीतल पे या फिर तांबे पे अगर मारुति यंत्र खरीदते हैं तो उसके ऊपर ये सारी चीज़ें यानी उसके ऊपर के अंक, अक्षर और त्रिकोण, ये काफ़ी अच्छे से आकृति उसकी बनी है या नहीं वो अच्छे से जांच कर लेने के बाद ही वो यंत्र खरीदें। जब आप कभी ये यंत्र लेके आएंगे तो काफ़ी लोगों को प्रश्न पड़ेगा कि ये यंत्र हम प्रस्थापित कैसे करें। तो मंगलवार के दिन या तो फिर शनिवार के दिन आप ये यंत्र अपने घर में या तो फिर कार्यस्थल पे या तो फिर जहाँ पे आप व्यापार करते हैं या फिर नौकरी भी करते हैं, ऐसी जगह आप इसे प्रस्थापित कर सकते हैं। यानी मंगलवार के दिन कर रहे हैं तो अच्छे से सुबह के समय स्नान कीजिए, अच्छे से धूप लगाइए। जहाँ पे भी आप, आपके घर में अगर मंदिर है तो उस पर अगर आप ये यंत्र रखना चाहते हैं तो पूरी भूमि, वो मंदिर सब गौमूत्र से अच्छे से उसको शुद्ध करके लीजिए। शुद्धिकरण का भी अपना ही एक महत्व होता है। जहाँ पे हम साधना करते हैं वो जगह हमेशा शुद्ध और वातावरण बहुत ही अच्छा होना चाहिए। तो जब आप ये यंत्र प्रस्थापित करेंगे तो सुबह के समय उठ के अच्छे से भूमि शुद्ध करके जहाँ पे आप ये प्रस्थापित कर रहे हैं वो जगह शुद्ध करने के बाद आप ये यंत्र वहाँ पे रखिए। यंत्र तभी चार्ज होंगे या तो फिर सिद्ध होंगे जब आप रोज़ उसकी साधना करेंगे। ऐसा नहीं है कि आप यंत्र लेके आए और उसको प्रस्थापित किया है घर में तो वो सिद्ध हो गया, ऐसे नहीं है। जैसे जैसे हम उसकी साधना करेंगे, साधना का समय बढ़ेगा, वैसे वैसे वो यंत्र चार्ज होगा और सिद्ध भी होगा। तो कुछ लोग ऐसा पूछते हैं कि जब हम यंत्र घर पे लेके आते हैं तो हमें क्या खाना चाहिए, क्या हमें नियमों का पालन करना चाहिए। तो वैसे तो आजकल की जो भागदौड़ की सबकी ज़िंदगी रही है तो उसमें ज़्यादा हम कुछ नियम इतने संभाल भी नहीं पाते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति व्यस्त है, कुछ ना कुछ उसके पीछे परेशानियां लगी हुई है, कुछ कार्य में वो व्यस्त ही रहते हैं। तो यंत्र की साधना करते समय एक ही नियम हमें अच्छे से फॉलो करना है और वो है जब भी हम साधना शुरू करेंगे उससे पहले हमें अच्छे से स्नान करना है, भूमि शुद्ध करके लेनी है और फिर ही हमें वो साधना शुरू करनी है। तो जब आपका अनुष्ठान ख़त्म हो जाता है उसके बाद आप अगर नॉनवेज रोज़ खाते भी हैं तो उसे खाइए, क्योंकि कोई भी इच्छा आप रख के मन में अगर साधना करते हैं और आपका मन उस तरफ जाता है तो वो साधना कभी ख़त्म नहीं होगी या तो वो पूर्ण नहीं होगी। तो इससे अच्छा है कि आप जब अनुष्ठान कर रहे हैं या फिर कोई साधना कर रहे हैं तो उस समय नॉनवेज मत खाइए, उतने दिन तक कुछ परहेज़ रखें और फिर जब आपकी साधना ख़त्म हो जाएगी उसके बाद आप आपके मन में जो भी इच्छा है वो कर ही सकते हैं। तो ऐसे ही जो मारुति यंत्र हम जब घर में लाएंगे तो उसे अभिमार्जित करने के लिए कच्चे दूध या फिर गंगा जल का इस्तेमाल कीजिए।
तो जब आप ये यंत्र रखेंगे तो उसके ऊपर आपको सिंदूर का तिलक लगाना है, जो कि हमारे हनुमान जी को सिंदूर बहुत ही पसंद है, तो उससे उन्हें तिलक लगाइए वो यंत्र पे। भोग में अगर आप कुछ दिखाना चाहते हैं तो मूंगफली के दाने या तो फिर मूंगफली के दानों का जो लड्डू मिलता है, गुड़ मिला के जो बनाते हैं, वो भी आप भोग में दिखा सकते हैं। लोगों में वो प्रसाद बांटिए। मंगलवार या शनिवार आपको जब भी ये संभव है उस दिन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मूंगफली और गुड़ का प्रसाद बांटिए, ताकि आपके जो भी काम अटक गए हैं या फिर कुछ काम हो नहीं रहे हैं तो ऐसे में भी आपको वो अच्छे से कुछ फ़ायदा दिला के जाने वाले ये छोटे-छोटे उपाय हैं। तो ऐसे में जब हम ये मारुति यंत्र की साधना करते हैं तो उस समय हमें ज़्यादा यही ध्यान रखना चाहिए कि जो समय पे हमने शुरू किया था, यानी अगर हमने यंत्र लाके सुबह सात बजे इसकी साधना शुरू की है तो रोज़ यानी वो अनुष्ठान के दिन तक हमें सात बजे या फिर दस बजे या फिर जो भी आपने एक समय चुना है वही समय उतने दिन तक उस पे टिके रहें, उसी समय पे साधना कीजिए। साधना करते समय हमें मंत्र कौन सा लेना है, तो वैसे तो हमारे हनुमान जी के काफ़ी मंत्र हैं, लेकिन बहुत ही साधारण सा मंत्र मैंने अपने और एक वीडियो में बताया था कि ओम मारुते रुद्राय नमः, ये मंत्र की साधना भी आप कर सकते हैं। आप अगर कुछ पहले से ही मारुति जी के या तो हनुमान जी के अगर आप कुछ मंत्र की साधना करते आए हैं तो वो मंत्र भी आप कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने यही मंत्र कहा है तो आप वही कीजिए। अगर आप पहले से वो मंत्र की साधना कर रहे हैं तो यंत्र की स्थापना करने के बाद भी आप वही मंत्र की साधना कर सकते हैं। तो ऐसे ही ये यंत्र जब हम लाते हैं घर में तो ऐसी अपेक्षा मत कीजिएगा कि आज अगर मैंने ये लाया है तो कुछ ही दिनों में मेरा सब अच्छा हो जाएगा। ऐसे नहीं है। जैसे जैसे आप साधना शुरू करेंगे, जैसे जैसे समय बीतेगा, वैसे आपको उसके परिणाम मिलने वाले हैं। कुछ लोग ऐसी अपेक्षा करते हैं कि अगर मैंने ये यंत्र लिया है तो मुझे दस पंद्रह दिन में मेरा सब अच्छा हो जाना चाहिए, तो ऐसे नहीं होता है। मैं आपसे कभी झूठ नहीं बोलूँगी, क्योंकि यंत्र की साधना मैंने भी की है, तो काफ़ी समय तक हमें वो साधना करते रहना चाहिए, उसके बाद हमें उसके परिणाम मिलते हैं। कितनी श्रद्धा और विश्वास से आप करते हैं ये भी उस पर निर्भर करता है। तो ये मारुति यंत्र की साधना आप कीजिए, ताकि उससे फ़ायदा ये होने वाला है। कभी-कभी कुछ लोगों के ज़मीनों के काम अटक जाते हैं, या फिर जो ज़मीन या जो भूमि में वो रहते हैं वहाँ पे काफ़ी नकारात्मक ऊर्जाएं देखने को मिलती है। कुछ लोग हमेशा बोलते भी हैं कि मेरे घर में बहुत ही ऐसी नेगेटिव पावर्स है, ऐसा मुझे महसूस होता है, तो ऐसे में मैं क्या कर सकता हूँ या क्या कर सकती हूँ। तो ऐसे में अगर आप ये मारुति यंत्र अगर अपने घर में रखते हैं या फिर अपने साथ रखते हैं तो भी नकारात्मक ऊर्जा जो भी आपके आसपास है वो दूर हो जाएगी और सकारात्मक ऊर्जा का संचय धीरे धीरे होने लगेगा। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, वो कभी कभी डर जाते हैं, कभी कभी ऐसा देखने को भी मिलता है कि उन्हें नज़र लग जाती है या फिर छोटे बच्चे काफ़ी बीमार पड़ते रहते हैं, कभी कभी डर जाते हैं तो रोने लगते हैं। तो ऐसे समय अगर मारुति यंत्र घर में रहेगा और उसकी साधना अगर आप अपने बच्चों को भी सिखाते हैं तो उससे भी आपके घर का वातावरण अच्छा रहेगा, बच्चों पे भी अच्छा असर पड़ेगा। और अगर आप खुद भी कभी ऐसा निराश फील कर रहे हैं या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे काम नहीं बन रहे हैं, मुझे सफलता नहीं मिल रही है, तो ऐसे समय आप ये साधना करते हैं तो आपके काम भी अच्छे से बनने लगेंगे। तो ये मारुति यंत्र की साधना आप कीजिए। मंत्र आपको 11 बार, 21 बार या तो फिर एक माला तक करना है। रोज़ भी कर सकते हैं या तो फिर मंगलवार और शनिवार के दिन भी कर सकते हैं। कौन से वस्त्र परिधान करने हैं, तो केसरी रंग आप इस्तेमाल कर सकते हैं या तो फिर श्वेत रंग के वस्त्र परिधान कीजिए। कुछ लोगों को ऐसा लगेगा कि हम महिलाएं मारुति जी की साधना कर सकते हैं क्या, हनुमान जी की साधना कर सकते हैं क्या, तो आप कर सकती हैं। सिर्फ उसमें नियम एक ही है कि आप जब भी मंदिर में जाएंगे तो मारुति जी को स्पर्श नहीं कीजिएगा, दूर से ही उसका दर्शन लीजिए और फिर अच्छे से साधना कीजिए। ऐसा कुछ नहीं है कि महिलाएं मारुति जी की या हनुमान जी की साधना नहीं कर सकती, लेकिन कुछ नियमों का पालन करके आप हनुमान जी की साधना कर सकते हैं। तो ऐसे ही आप ये यंत्र अपने घर में लाइए, फिर मुझे बताइए कि आपको उसके क्या परिणाम महसूस हो रहे हैं। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसे ही एक यंत्र के साथ। तब तक के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट्स तो आप करते ही रहते हैं। धन्यवाद।